नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे कि एक सफल इंसान के अंदर क्या-क्या निसानिया होती हैं, जिस कारणों जिन्दगी में सफलता का स्वाद चखते हैं, ना कि असफलता का, तो आईए सुरू करते हैं समझदार व्यक्ति का पहला गुड होता है, वो परिस्थितियों से घबराते नहीं, उनके सामने चाहे जैसी परिस्थितिया आया जाए, पर डरते नहीं, वो अपने विवेग से काम लेते हैं वहीं मुर्ख व्यक्ति छोटी छोटी परिस्थितियों से डर जाता है, परिशान हो जाता है, उसे कुछ समझ में नहीं आता, कि अब मैं क्या करूँ हूँ सफल व्यक्ति की दूसरी निसानी होती है, वे रोज नया सीखने की कोशिस करती है वे ये नहीं देखते हैं कि कल हमने क्या सीखा वे हर रोज नया सीखने की कोशिस करते रहते हैं जबकि मुर्ख व्यक्ति सीखने का बिलकुल प्रयास नहीं करता वो जो कुछ सीखा रहता है बस उसी का गुडगान करने में व्यस्तर रहता है दूसरे वेक्ति की सफल साओं कि तारीफ करते हैं जब कि जोकि सफल है उनको भी नीचे गिराने में लगे रहते हैं उनकी बुराब करना है यही सब करते हैं। सफल व्यक्ति की च ओधी निसानी ह discussing बरवाद नहीं करते हैं। सफल व्यक्ति की एक अपना टायम-टेबल होता है। वे अपना समय हमेसा पढ़ने में, सीखने में ओर लक्षिय प्राप्ति में लगे हैं जबकि मूर्क व्यंची व्यंची के साथ हमाइसा उल्टा ही होता हुआ एपना समय जुगा खेरने शी माटी व्यौक ए व्यृतीत कर ऑख किरने करो किलैंग रजारु इकर में करने में शुआ करें और लक्ष रादकर वह करके दिखाते हैं कई विग्धियों को आपने क्यों पक्वास करते देखा होगा और अपने जिवन में कुछ करके दिखा नहीं पाते हैं जो कम बोलते हैं और समझदार होते हैं न तो बोलने से पहले करते हैं डोकूप हमेशा मुर्खता के पातर इसलिए कहे जाते हैं कि कि वे कुछ करके नहीं दिखा पाते हैं और उनकी बाते तो चांद को चूमती है समझदार व्यक्ति की सबसे बड़ी निसानी होती है ज्यादा से ज्यादा पढ़ना दोस्तों आपने बिल गेट्स और वारेन बफेट के बारे में सुना ही होगा ये लोग एक सब्ता में एक किताब पढ़ जाते हैं सफल बेखती के पास कितना भी नौलिज हो जाए न पर उनको लगता है कि अभी भी उनमें कुछ न कुछ कमी है जबकि मुर्ख बेखती जितना कम नालिज होता है उसका उतना ही दिखावा करते हैं यदि लिए कहा जाता है न अधजल गगरी छलकत जाए दोस्तों ये थी समझदार और मुर्ख बेखती की निसानिया अब आप मुझे कमेंट करके बताईए आप में कौन कौन सी निसानिया है यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और बिल आइकन दबाना ना भुलिए